Hey guys, IELTS reading tips and tricks share करने जा रहे हैं। अगर आप भी अक्टूबर या फिर नवंबर मंथ में अपना एग्ज़ाम कंडक्ट करने जा रहे हो, नर्वस हो रहे हैं कि आपको रीडिंग टफ लगेगी, मैं रीडिंग में कैसे स्कोर करूँगा, देन इस वीडियो को आप स्टार्टिंग से लेकर एंड तक कंप्लीट वॉच कर लेना। आप ईजिली 6.57 बैंड तक ले सकते हो अगर आप इस स्ट्रैटेजी से अपनी रीडिंग को सॉल्व करते हो। फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास कैम्ब्रिज 16 का टेस्ट नंबर 2 है, तो इसमें जो हमारे पैसेज है ऐसा ही बिल्कुल सेम लेवल एग्जाम में देखने को मिलता है। स्ट्रैटेजी क्या होगी, जब भी आपको बुकलेट मिल जाती है तीनों पैसेज के हेडिंग आपने अच्छे से रीड कर लेनी है, आपको पता चल जाएगा कि पैसेज किस रिगार्डिंग और टॉपिक क्या होने वाला है आगे। तो बहुत बार क्या होता है कि आपको आपका इंटरेस्टिंग टॉपिक आ जाता है, जैसे सपोज करो कि बच्चों के अकॉर्डिंग साइंस है, वो काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है, तो उनको साइंस के रिगार्डिंग टॉपिक आ गया तो सबसे पहले उनको साइंस वाले टॉपिक के साथ ही चले जाना चाहिए। आपको बढ़िया नॉलेज है, आपको चांसेस काफ़ी ज़्यादा है कि आपकी 13 में से 13 करेक्ट हो ही जाएंगी। इसलिए अगर आपके पास कोई ऐसा टॉपिक नहीं है तो आंखें बंद करके आपको पहले पैसेज फर्स्ट को ही करना स्टार्ट चाहिए, बिकॉज पैसेज फर्स्ट का लेवल काफ़ी ज़्यादा ईजी होता है। यहाँ पे मोस्ट ऑफ द टाइम आपको ट्रू फॉल्स नॉट गिवन और फिलअप्स टाइप ऑफ क्वेश्चंस ही आते हैं। राइट स्ट्रैटेजी क्या होगी इसको सॉल्व करने की, सबसे पहले आपने इनको टेम्प्रेरी रीड कर लेना है। टेम्प्रेरी मीन्स कि एक बार ऐसे ही रैंडमली आपने रीड कर लेना है, अच्छे से रीड नहीं करना। जैसे कि ट्रू फॉल्स के आपने ऑलमोस्ट 3 क्वेश्चंस को रीड कर लिया, उनके कीवर्ड्स को देख लिया, 3 से ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, बिकॉज इस फर्स्ट में ट्रू फॉल्स नॉट गिवन आपको सीक्वेंस वाइज ही मिलते हैं। अगर आपको एक का आंसर पैराग्राफ फर्स्ट में मिल गया तो दूसरे का आंसर पैराग्राफ सेकंड में ही होगा। और इसके साथ ही 3 ट्रू फॉल्स नॉट गिवन क्वेश्चंस को रीड करने के बाद आपने फिलअप्स पे चले जाना है। यहाँ पे भी आपके जो कीवर्ड्स होंगे, जैसे कि हमारा कीवर्ड 2.5 किलोमीटर है, आपने इस तरह की जो स्ट्रॉन्ग कीवर्ड्स होते हैं उनको हाईलाइट कर लेना है। जे वाला कीवर्ड आपको दूर से ही दिख जाएगा और वहीं पे आपके आगे की आंसर्स है वो आपको मिल जाएंगे। टाइम मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है रीडिंग में, 1 घंटे का टाइम होता है, उस टाइम को आपने ठीक तरीके से यूटिलाइज़ करना होता है, आपको बढ़िया स्कोर मिलता है। सपोज करो हमारे पास जे वाला कीवर्ड है 2.5 किलोमीटर, आपको जे वाला, अ, कीवर्ड है वो दूर से ही दिख जाएगा, वहीं पे आपके जो आगे के आंसर्स आपको मिल जाएंगे। जैसे कि हम यहाँ पे देखते हैं 2.5 किलोमीटर, ये जे देखिए जे वाला हमारा जो कीवर्ड है हमें ईजिली यहाँ पे मिल गया। आपने इसको अच्छे से अंडरलाइन कर लेना है, हाईलाइट कर लेना है। नीचे ही जो बाकी की आंसर्स है इसके नीचे ही आपको मिलेंगे, ऊपर इसके कोई भी आंसर नहीं होगा। पैसेज फर्स्ट में ज़्यादातर चांसेस होते हैं कि आंसर्स होते हैं वो सीक्वेंस वाइज ही होते हैं, तो इससे आपका बहुत सा टाइम भी सेव होगा और आपको एग्जैक्ट आंसर मिलने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होंगे।
Secondly true false not given करते टाइम जब आपको किसी एक क्वेश्चन का आंसर नहीं मिला, आप कंफ्यूज हो गए, देन उसको वहीं पे छोड़ दो। तो इसका क्या बेनिफिट होगा कि आपको हो सकता है कि उसका आंसर नॉट गिवन हो, आगे के जितने क्वेश्चंस हैं अगर आप एक क्वेश्चन पे अटक के रह गए, आपने फाइव टू टेन मिनट एक क्वेश्चन पे ही लगा दिए, उन फाइव टू टेन मिनट में आप बाकी ये क्वेश्चन कर सकते थे जिनका आपको एग्जैक्ट आंसर मिल सकता था। तो एक क्वेश्चन पे अटकने की बजाय अगर आपको नहीं आंसर मिला उसे वहीं पे छोड़ दो और आगे बढ़ो। ठीक है, इस स्ट्रैटेजी से आपने फिलअप्स करनी है और साथ ही साथ ट्रू फॉल्स नॉट गिवन करनी है। करोगी आपने थ्री टू फोर आपने ट्रू फॉल्स नॉट गिवन को रीड कर लिया, कीवर्ड्स को देख लिया और उसके साथ ही आपने इनको भी जो फिलअप्स है हमारे इनको भी टेम्परेरी एक बार रीड कर लेना है। आपको साथ ही साथ फिलअप्स के आंसर मिल जाएंगे और ट्रू फॉल्स नॉट गिवन के आंसर है वो मिल जाएंगे, दोबारा से आपको रीड करने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। Moving to the passage number two, passage number two की अगर हम बात करें, मोस्ट ऑफ द टाइम इसका जो लेवल होता है वो ईजी मॉडरेट ही होता है। क्वेश्चन टाइप की अगर हम बात करें, सबसे पहले हमारे पास यहाँ पे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस है जो कि बहुत ही ज़्यादा टफ होते हैं। बट अगर आपके पास लोकेशन दी हुई है, यहाँ पे उन्होंने क्लियरली मेंशन किया कि फर्स्ट पैराग्राफ में है, सेकंड पैराग्राफ में है और फिफ्थ पैराग्राफ में है, तो आपको किसी और पैराग्राफ में ढूंढने की बजाय ओनली आपको फर्स्ट पैराग्राफ को रीड करना पड़ेगा और सेकंड को करना पड़ेगा और फिफ्थ को, आपको इन तीनों के आंसर्स है वो क्लियर हो जाएंगे। ये भी आपके पास अच्छा खासा क्लू होता है। और उसके बाद सेवेंटी टू ट्वेंटी हमारे पास complete the summary type of questions है। Complete the summary type of question, uh, fill-ups के कंपैरिजन से थोड़ी सी टफ होती है, बिकॉज इसमें क्या होता है कि आपको सिमिलर वर्ड्स की नॉलेज होनी चाहिए, जैसे कि सोल्यूशन है हमारे पास, पार्टनरशिप है। अगर आपको इनके Synonyms की नॉलेज है, आपको पता है कि इसके जो मिलते जुलते वर्ड्स हैं वो क्या हो सकते हैं, तब आपको एग्जैक्ट आंसर मिलने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हो सकते हैं। बट अगर आपको नहीं नॉलेज तो चांसेस है वो काफ़ी कम होते हैं। दैट्स वाई आप इनके Synonyms को एक बार ज़रूर से रीड किया करो। अगर आपके पास नहीं है वर्ड्स तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगे, बहुत सी पीडीएफ फाइल्स है आपके साथ शेयर की जा चुकी है। उसके बाद yes no not given type of questions, true false और yes no not given type of questions में बच्चे most of the time confuse हो जाते हैं। इसके लिए एक ही सोल्यूशन है, जो यस नो नॉट गिवन वाले क्वेश्चन है आपने यहाँ पे वाई और उसके साथ एन को बड़े अक्षरों में लिख लेना है, सो आप कंफ्यूज ना हो। जो ट्रू फॉल्स उसमें टी और एफ को आपने लिख लेना है, कंफ्यूजन के जीरो परसेंटेज चांसेस होंगे। तो ट्वेंटी टू ट्वेंटी सिक्स है वो yes no not given type of question है जो काफ़ी ज़्यादा ईजी होते हैं। पैसेज टू में कम चांसेस होते हैं कि आंसर्स आपको सीक्वेंस वाइज मिलेंगे, आंसर ऊपर नीचे हो सकते हैं। तो एक बार आपने सभी क्वेश्चंस को टेम्परेरी रीड कर लेना है और उसके बाद आंसर्स को ढूंढना स्टार्ट कर लेना। जब आपको एक बार लोकेशन मिल गई तो आपने अच्छे से जो स्टेटमेंट को समझ लेना है, अपने दिमाग में बिठा देन उसके बाद जब आपको लोकेशन मिल गई तो आपने पैराग्राफ को अच्छे से रीड कर लेना है। आपका क्वेश्चन आपके दिमाग में है और आप पैराग्राफ को रीड कर ले हो तो आपका आंसर झट से क्लियर हो जाएगा। ठीक है, ट्वेंटी फर्स्ट टू ट्वेंटी सिक्स आपके पास यस नॉट गिवन है, इसमें भी आप फोर ईजिली करेक्ट कर ही लोगे।
पैसेज वन में आपने थर्टीन अपना टारगेट रखा करो। पैसेज वन में आपका जो टारगेट है वो थर्टीन में इलेवन तो है और पैसेज टू में आपका थर्टीन में टेन आपका टारगेट तो है ही है। Now let's talk about passage number three. Passage number three most of the time बच्चों के अकॉर्डिंग काफ़ी ट्रिकी होता है, कंफ्यूज करता है और इसके साथ ही आपके पास टाइम भी कम होता है, तो काफ़ी ज़्यादा बच्चे पैनिक हो जाते हैं इस वाले पैसेज पे आके। क्वेश्चन टाइप की अगर हम बात करें, यहाँ पे मोस्ट ऑफ द टाइम आपको जो आते हैं वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आते हैं जो काफ़ी ज़्यादा ट्रिकी होते हैं। जैसे कि हमारे पास यहाँ पे ट्वेंटी सेवन टू थर्टी, ठीक है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं जो काफ़ी ज़्यादा ट्रिकी होंगे। अगर आप अपना टाइम इस पे इन्वेस्ट करोगे ऑलमोस्ट ट्वेंटी मिनट आपके ऐसे ही वेस्ट चले जाएंगे। तो आपने इनको यहीं पे छोड़ देना है और आगे बढ़ना है। एंड पे जाके जब आपके पास ऑलमोस्ट टेन टू ट्वेल्व मिनट बच जाते हैं तब आपने इनको सॉल्व करना है। अगर आपके पास टाइम नहीं बचता तो आप इनको गैस करके भी लगा सकते हो। अगर आप इन चारों को ए ए भी कराते तो चांसेस है कि आपके टू तो करेक्ट हो ही जाएंगे, ठीक है। बट अगर आप इन पे टाइम स्पेंड कर रहे हो तो वो टोटली वेस्टेज ऑफ टाइम है। Complete the summary type of question है थर्टी फर्स्ट टू थर्टी फाइव तक, ठीक है। तो अगर आपकी अच्छी बढ़िया प्रैक्टिस है तो आपके लिए जो ईजी होने वाली है। अगर आपकी प्रैक्टिस बढ़िया नहीं है तो डेफिनेटली आपको जो ट्रिकी लगने वाली है। जो डिपेंड करता है स्टूडेंट पे और उसके लेवल पे, किस लेवल का बच्चा है। लास्ट पे थर्टी सिक्स टू फोर्टी आपके पास ट्रू फॉल्स अगेन है। ओवरऑल यही है कि इसमें three time true false not given और just not given type of questions आए। ऑलमोस्ट आपके पास फिफ्टीन ऐसे क्वेश्चंस आए जो जस्ट नॉट गिवन और ट्रू फॉल्स नॉट गिवन है। तो ट्रू फॉल्स नॉट गिवन की प्रैक्टिस बढ़िया रखा करो, आपको चांसेस हंड्रेड वन परसेंट है कि आपको ऑलमोस्ट टेन तक तो ट्रू फॉल्स नॉट गिवन और just not given type of questions आएंगे ही आएंगे। सेकेंडली फिलअप्स हर एक एग्ज़ाम में होती है, कोई भी एग्ज़ाम फिलअप्स के बिना नहीं होता। फिलअप्स और ट्रू फॉल्स की बढ़िया प्रैक्टिस रखा करो। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पे इतना टाइम इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं होती। लिस्ट ऑफ हेडिंग चांसेस होते हैं कि आपको आती हैं और उसके साथ ही complete the summary type of questions भी आपको देखने को मिलते हैं।